गृहमन्त्री, यशस्वी गृहमन्त्री श्री Amit शाहज्यूलाई।
मेरे साथ बोलिए, भारत माता की। अरे भाई, Darjeeling आया हूं, ये वीरों की भूमि है, गोरखाओं की भूमि है। आवाज ऐसी रहेगी क्या? mamata दीदी तक कलकत्ते में आवाज जानी चाहिए। मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, विजय के संकल्प की मुट्ठी भींचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। मेरे साथ बोलिए, जय गोरखा, जय गोरखा, जय गोरखा। आज जिनको मैं जिताने के लिए आया हूं, ऐसे हमारे Darjeeling विधानसभा के प्रत्याशी नीरज तमांग जिम्बा जी, आगे आओ नीरज, आगे आओ तुम, ताली बजाओ नीरज भाई के लिए सब लोग। करसियांग के हमारे प्रत्याशी श्री विष्णु प्रसाद शर्मा जी, विष्णु भाई आगे आओ। ये दोनों को प्रचंड बहुमत से जिताकर दीदी को सभी जुर्मों का हिसाब किताब देना है। बैठिए बैठिए। मेरे साथ यहां के लोकप्रिय सांसद और मेरे दोस्त युवा सांसद और पूरे देश के गोरखा नेता भाई राजू बिष्ट के लिए जोर से ताली बजाई। जीएनएलएफ के नेता भाई मान घिसिंग जी, समग्र गोरखा जाति का पूरे जीवन के लिए, लंबे समय के लिए संघर्ष कर कर हित करने वाले सीपीआरएम के नेता श्री आरबी राय साहब के लिए ताली बजाइए।
Darjeeling के जिला अध्यक्ष कल्याण कुमार देवांग जी, मनोज देवांग जी, एजोय एडवर्ड जी, एजोय खड़े हो यार, श्री विकास राय जी, प्रताप खाटी जी, स्वराज थापा जी, शारदा राय जी, श्री तिलक चंद्र रोका जी, ML Rai ji, Raju Pradhan ji, Govind Chhetri ji, मेरे साथ यहां पर दिल्ली से आए हुए भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता भाई संजय मयूख जी, दिल्ली के नेता राजीव बब्बर जी, प्रवासी इंचार्ज ब्रिजेंद्र सिंह जी, और आज पूरा देश जिन पर नाज करता है ऐसे मेरे प्यारे गोरखा भाइयों, बहनों, माताओं और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रों। मित्रों, सबसे पहले तो मैं एक खूबसूरत वादी और ऐतिहासिक स्थान पर आकर अपने आप को भाग्यशाली समझता हूं कि मैं आज आप लोगों के बीच में यहां पर आया हूं। मैं इस पावन भूमि पर महाकाल मंदिर, धीरधाम मंदिर और विश्व शांति पगड़ा जहां पर उपस्थित है, ये तीनों स्थानों को प्रणाम कर कर मैं अपनी बात शुरू करना चाहता हूं। मित्रों, स्वतंत्रता संग्राम में Darjeeling ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। दहल बहादुर गिरी, हेलेन लेप्चा, गागा छिरिंग, पुष्प कुमार घिसिंग जैसे अनेक स्वतंत्रता सेनानियों ने देश को आजाद करने के लिए इसी भूमि से संघर्ष किया है। वो सभी को मैं बहुत बहुत नमस्कार करता हूं। और आज मैं यहां आया हूं तब सबसे पहले एवरेस्ट चढ़ने वाले भारत के गौरव तेनजिंग शेरपा को भी हृदय से प्रणाम कर कर मेरी बात की याद करता हूं। महान साहित्यकार इंद्र बहादुर राय को भी मैं याद करना चाहता हूं। और मित्रों, सबसे ज्यादा आप सभी को इतनी बड़ी संख्या में मोदी जी के समर्थन में यहां उपस्थित होने के लिए यहां बैठे हैं, पीछे बैठे हैं, ऊपर बैठे हैं, वो सभी को प्रणाम कर कर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं।
मित्रों, ये Darjeeling देश के सबसे खूबसूरत शहरों में से एक, सबसे खूबसूरत स्थानों में से एक और देश के सबसे पुराने स्थापित शहरों में से एक। देश में सबसे पहली बिजली 1897 में हमारे Darjeeling के अंदर आई थी, सबसे पहली। 1850 में यहां पर दूसरी नगरपालिका बनी, म्युनिसिपालिटी बनी। मद्रास के बाद Darjeeling पहली म्युनिसिपालिटी बनी और चाय बागान के रूप में पूरे बंगाल में सबसे पहला इंडस्ट्रियल एक्टिविटी भी मेरे Darjeeling के अंदर शुरू हुआ है। मित्रों, ये छोटी सी जगह ने हमारे देश के आजादी के लिए, देश के विकास के लिए बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। माताओं, बहनों और भाइयों, मैं तो बात कर रहा था 1850 की, 1897 की, मगर इसके बाद आजादी के बाद congress, कम्युनिस्ट और अब ये दीदी, तीनों ने Darjeeling के विकास को फुल स्टॉप लगा दिया है। मुझे बताइए, ये Darjeeling 21वीं शताब्दी के अनुरूप Darjeeling बना है क्या? बना है क्या? देश बहुत आगे निकल गया, मेरा Darjeeling वहीं का वहीं रह गया। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि सबने Darjeeling को सिर्फ आराम करने की जगह के रूप में ट्रीट किया, किसी ने Darjeeling का विकास नहीं किया। मैं आज आपको कहने आया हूं, भारतीय जनता पार्टी और इसके सहयोगी दल के सारे नेता यहां बैठे हैं, एक बार आप मोदी जी को मैंडेट दे दीजिए, 5 साल में Darjeeling की सभी समस्याओं का समाधान नरेंद्र मोदी जी निकाल कर देंगे। मित्रों, बंगाल के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही, दीदी अब रोक नहीं सकती, 200 से ज्यादा सीटों के साथ सरकार बन रही। Darjeeling की 3 सीटें भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। मैंने कल एक इंटरव्यू में कहा है, एक और अगर भाजपा 200 सीटें जीतती है तो एक और 197 सीटों का विजय है और दूसरी ओर हमारी ये 3 पहाड़ की सीटों का विजय है।
क्योंकि मैं मानता हूं कि गोरखाओं को इस देश की मेन स्ट्रीम के अंदर लाने की जरूरत है। गोरखाओं का भव्य इतिहास रहा। देश में जब जब भी देशभक्ति से हरी भरी, देशभक्ति से ओत प्रोत जातियों का नाम लिया जाता है, मेरा गोरखा भाइयों का नाम सबसे पहले गौरव से लिया जाता है। देश के लिए बलिदान करने वालों का नाम बनता है, सूची बनती है। देश के लिए जान देने वालों की सूची बनती है। देश के लिए वफादारी के साथ जीने वालों की सूची बनती है। भारत माता की रक्षा के लिए अपना सर कटवाने वालों की सूची बनती है, तो वो सूची में प्रथम पंक्ति में मेरा गोरखा जवान होता है। मित्रों, गोरखा जवान। और ये गोरखा जाति के साथ, ये पहाड़ के साथ, देश भर में बसे गोरखाओं के साथ ये congress, कम्युनिस्ट और TMC की तिकड़ी ने सालों तक अन्याय किया। 86 और 88 में कम्युनिस्टों ने पहाड़ पर आग लगा दी, 1200 से ज्यादा गोरखाओं की छातियों में गोलियां मार दी। आज भी हम नहीं भूले। और उसके बाद मां माटी और मानुस की बात करने वाली दीदी आई, दीदी ने भी कोई कम जुल्म नहीं ढाए, अनेक लोगों को निर्मम हत्या करा दी और हजारों पर मुकदमे दायर कर दिए। मित्रों, उसने मुकदमे राजनीतिक रूप से कुछ लोगों के सिलेक्टिवली वापस लिए। मैं कहकर जाता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद आंदोलन के जितने भी मुकदमे किसी भी गोरखा भाई पर है, सबके सब एक सप्ताह के अंदर हम वापिस लेने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार करे। मित्रों, गोरखा भाइयों को विस्थापित का जीवन जीना पड़ा, दर दर भागना पड़ा, छिपना पड़ा। आपका ये राजनीतिक वनवास लंबा चलने वाला नहीं है। 2 मई को Darjeeling में दिवाली होने वाली है। 2 मई को ये पहाड़ पर आग नहीं लगेगी। 2 मई को ये पहाड़ पर दिए जलकर उत्सव मनाया जाएगा, उत्सव मनाया जाएगा। गोरखाओं के साथ न्याय केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी ही कर सकती है, क्योंकि भाजपा, भारतीय जनता पार्टी और गोरखाओं का गठबंधन हमने नहीं बनाया है, आपने नहीं बनाया है। भाजपा और गोरखाओं का गठबंधन ईश्वर ने बनाकर जमीन पर उतारा है।
ये पवित्र गठबंधन है, ये गठबंधन को ताकत देने के लिए आज मैं यहां आया हूं। मेरे गोरखा भाइयों, बहनों, माताओं, युवाओं को अपील करने आया हूं कि आइए देश भर के गोरखाओं को देश की मेन स्ट्रीम के साथ जोड़ने का एक मौका देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दीजिए। मित्रों, मैं जानता हूं आप सभी के मन में गोरखाओं की समस्याओं का स्थायी राजनीतिक समाधान क्या हो सकता है, उसके लिए एक चिंता है। मगर हमारा संविधान बहुत व्यापक संविधान, हमारे संविधान में हर समस्या का समाधान है। मैं आज इस पवित्र दिन पर आप लोगों को वादा कर कर जाता हूं कि गोरखा समस्या का स्थायी राजनीतिक समाधान भारतीय जनता पार्टी की दोनों सरकारें, केंद्र सरकार और बंगाल की सरकार मिलाकर निकालेगी। आपको अब आंदोलन नहीं करना पड़ेगा। छूटी हुई 11 गोरखा उपजातियों को एसटी का स्टेटस चाहिए, सालों से मामला लटक रहा है। ना बंगाल सरकार ने चिंता की, ना भारत सरकारों ने चिंता की। भाजपा की भारत सरकार आई, मगर mamata दीदी कोई मीटिंग में आई ही नहीं। कैसे करे? अरे बदल दो mamata दीदी को, भाजपा का मुख्यमंत्री ला दो। 11 गोरखा जातियों को अनुसूचित जनजाति का एसटी का स्टेटस देने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। मित्रों, हम चाय बागान की पीड़ा से अवगत हैं। प्रजा पट्टा का आपका वेदना हम जानते हैं। पीढ़ी दर पीढ़ी चाय बागानों में काम करने के बावजूद, पीढ़ी दर पीढ़ी सिनकोना बागान में काम करने के बावजूद प्रजा पट्टा नहीं मिलता है। हमने तय किया है कि प्रजा पट्टा 6 महीने के अंदर हर गोरखा भाई बहन को देने का काम हम करेंगे। चाय बागान के मजदूरों के लिए अभी अभी जो बजट नरेंद्र मोदी सरकार ने रखा, उसमें 1000 करोड़ रुपए की घोषणा की। 1000 करोड़ रुपया चाय बागान के मजदूरों के, हमारे श्रमिकों के लिए, उनके रहने के घरों के लिए, उनके लिए अच्छे हेल्थ सेंटर बनाने के लिए और उनके बच्चों की प्राइवेट स्कूल बनाने के लिए भारतीय जनता पार्टी खर्च करने वाली है मित्रों, खर्च। और चाय बागान के श्रमिकों का वेतन हम आज तक जो शोषण हुआ हो चुका है। चाय बागानों के मजदूरों का वेतन हम बढ़ाकर 350 रुपये तक ले जाने का हमारे संकल्प है। मित्रों, Darjeeling की सबसे बड़ी समस्या पीने का पानी है। इसके कई रास्ते हैं, पहाड़ है, पानी को बचाने के कई रास्ते हैं, मगर किसी ने करा नहीं है। गांव में, शहर में जल संचय के काम के माध्यम से एक सुंदर व्यवस्था कर कर 600 करोड़ रुपया इन्वेस्ट कर कर भारतीय जनता पार्टी की सरकार Darjeeling के पीने के पानी की समस्या का हम गंभीरता के साथ रास्ता निकालने वाले हैं। 600 करोड़ रुपए। सबसे ज्यादा बारिश होती है ऐसा क्षेत्र है मेरा Darjeeling. ये पहाड़, इसके जल संचय की व्यवस्था नहीं की, संचित करे हुए जल को घर तक पहुंचाने की व्यवस्था नहीं की, संचित किए हुए जल को शुद्ध करने की व्यवस्था नहीं की। ये सारी व्यवस्थाएं असंभव नहीं है। दिल में प्यार चाहिए क्षेत्र के लिए, दिल में लगन चाहिए। पानी पीने के लिए, घर के पानी के लिए माताओं बहनों को जो तकलीफ पड़ती है, इसके लिए मन में दर्द चाहिए। वो दर्द नरेंद्र मोदी जी के दिल में है मित्रों, वो दर्द नरेंद्र मोदी जी के दिल में। ये सिंकोना के सारे पार्क सिकुड़ रहे हैं, औषधियों के सारे पौधे मर रहे हैं। इसके अंदर नए प्रकार की औषधियों को लगाया नहीं जाता। आयुर्वेद दुनिया भर में बढ़ रहा है, मगर ये औषधीय पार्क मर रहा है। मैं आपको वादा करता हूं, सिंकोना को हम मेडिकल मेडिसिन का हब बनाकर पूरे विश्व में इसके मार्केटिंग की चिंता करेंगे। सिंकोना बागान 10,000 से ज्यादा लोगों को रोजगार देता है। अभी भी और संभावनाएं हैं। मैं आपको बताकर जाता हूं कि एक हर्बल पार्क बनाकर सारे सिंकोना पार्क का पुनर्निर्माण करने का काम बंगाल की भारतीय जनता पार्टी की सरकार करेगी। मित्रों, फॉरेस्ट राइट एक्ट, मुझे एक बात बताइए, देश भर में फॉरेस्ट राइट एक्ट मिलता है, आप लोगों को मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? जोर से बोलो, मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? आपका अधिकार है या नहीं है? ये दीदी ने आपके अधिकार से आपको वंचित रखा है। मैं बताकर जाता हूं कि फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 यहां पर Darjeeling की पहाड़ियों पर भी, कलिम्पोंग जिले में भी इसको लागू कर कर आप लोगों को ये अधिकार से बहाल किया जाएगा। एडीआई फंड लैंड अंग्रेजों के समय में शुरू किया हुआ शोषण करने वाला व्यवस्था है, इसको हम समाप्त कर देंगे, इससे आपको मुक्ति कराने का काम करेंगे। उच्च शिक्षा के लिए एजुकेशन हब के रूप में हमारे पुरखों ने Darjeeling को विकसाया था। ढेर सारे देशों से, ईस्ट के सारे देशों से, नेपाल से, भूटान से, बांग्लादेश से लोग यहां पढ़ने आते हैं, मगर पूरी व्यवस्था खस्ता हाल हो चुकी है। मित्रों, मैं आपको कहकर जाता हूं, भारत सरकार भाजपा की और बंगाल सरकार भाजपा की, ये डबल इंजन सरकार यहां पर उच्च शिक्षा में Darjeeling को फिर से एक बार विश्व प्रसिद्ध उच्च शिक्षा का हब बनाने का काम करेंगे। और इसके साथ साथ पहाड़ उतरते ही उत्तर बंगाल के अंदर एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी की स्थापना करने का काम भी भारतीय जनता पार्टी करेगी। पर्यटन के विकास के लिए 1000 करोड़ का विशेष पैकेज हमने उत्तर बंगाल के लिए इंगित किया है, जिसमें हिमालयन बौद्ध circuit, queen of hill circuit और राजवंशी पर्यटन सर्किट के माध्यम से ये पूरे पहाड़ को विश्व भर के पर्यटक यहां आए ऐसा बनाएंगे। कोई राजवंशी पर्यटक सर्किट में आएगा तो मेरे गोरखा भाई बहनों से हाथ मिलाए बगैर वापिस नहीं जाएगा, वो जरूर Darjeeling आएगा। कोई हिमालयन सर्किट में आएगा तो Darjeeling जाए बगैर वापिस नहीं जा सकता है। कोई क्वीन ऑफ हिल्स में आएगा तो Darjeeling के अंदर उसको रहना ही पड़ेगा, आपका खाना उसको खाना ही पड़ेगा। मित्रों, हमने तय किया है आतिथ्य व्यवसाय के लिए हर घर के अंदर पर्यटकों को रखने के लिए एक योजना लेकर आएंगे और 50 लाख तक की लोन जो पर्यटक आतिथ्य के लिए सब्सिडाइज करना चाहते हैं उनको सब्सिडाइज कर कर लोन देकर रोजगारी का निर्माण करने का काम भी भारतीय जनता पार्टी। और 3 साल तक 3 साल तक उसको टैक्स से मुक्ति देने का काम भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार करी। मित्रों, देश भर के अंदर गांव का शासन गांव वालों के हाथ में है। ये पंचायती राज, ये गांधी जी की कल्पना थी। डेमोक्रेसी, लोकतंत्र तब तक परकोलेट नहीं होता जब तक पंचायती राज अस्तित्व में नहीं आता। मुझे बताओ भाई, आपका पंचायती राज का चुनाव हुआ है क्या? हुआ है क्या? होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? ये जम्मू कश्मीर में 1947 से नहीं होता था। 370 कलम भाजपा ने हटा दी। 370वीं कलम हटाने के साथ ही जम्मू कश्मीर में सारे पंचायतों के चुनाव हुए। हम भी सरकार बनने के बाद 6 ही महीनों में सारे पहाड़ पर पंचायत के चुनाव करने का काम करेंगे। ढेर सारे आपके पैसे, चाहे मनरेगा के हो, PMRF के हो, RIDF के हो, केंद्रीय आवास योजना के हो, ये भतीजे के लोग खा गए। भतीजा जानते हो ना, जानते हो ना? ये दीदी उसको मुख्यमंत्री बनाना चाहती है। आप चाहते हो? आप चाहते हो? अब उनको ऐसा है कि पैसा खा गए, कौन पूछने वाला है। ये दीदी के सारे सिंडिकेट वाले मौज मस्ती में हैं। मैं गोरखा भाइयों बहनों माताओं आपको कहने जाता हूं, ये अपने आप को जो तुरम खान समझते हैं, हमारी सरकार बना दीजिए, जेल की सलाखों में रोटियां तोड़ने के लिए हम मजबूर कर देंगे। अरे शिक्षकों की भर्ती में भ्रष्टाचार, जो शिक्षक, जो टीचर बच्चे को पढ़ाता है, ये पवित्र व्यवसाय के अंदर आपने भ्रष्टाचार किया है, हम आपको नहीं छोड़ेंगे। इसकी SIT होगी और जेल की सलाखों के पीछे जाना पड़ेगा। मित्रों, हम एक बात मैं आपको बताता हूं, Darjeeling का अधिकार है कि Darjeeling म्यूनिसिपालिटी को Darjeeling म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में बदलना चाहिए और हमें आपके अधिकार की पुष्टि करते हैं। भारतीय जनता पार्टी की बंगाल सरकार बनने के बाद Darjeeling म्युनिसिपालिटी को Darjeeling म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में बदलने का काम भारतीय जनता पार्टी।
हम चाहते हैं कि देश भर में जो गोरखा भाई यहां के हैं और जो नेपाली भाई नेपाल से आए हैं वो भी मेरे अपने हैं, मेरे भाई हैं। कोई उसको कुछ भी डराए, डरिएगा मत। गोरखाओं और नेपालियों के सम्मान के लिए भारतीय जनता पार्टी किसी के भी साथ लड़ाई कर सकती है। मैं आज आपको बताने आया हूं, हम गोरखा भाषा को बंगाल की सहभाषा के रूप में स्थापित कर कर ऑफिशियल भाषा का दर्जा देने का काम करेंगे। प्रसार भारती, दूरदर्शन नेपाली में अलग टीवी चैनल बनाकर आपके एजुकेशन और आपके मनोरंजन के लिए काम करेंगे। अभी मुझे तो मालूम ही नहीं था। कल मैं गया रोड शो में, हमारा प्रत्याशी, क्या नाम है उसका, सुबह प्रताप, मेरे कान में घुसुरभू घुसुरभू करे कि भाई साहब NRC NRC. मैंने कहा भाई NRC कहाँ है, कौन लाने वाला है, अभी तो कोई योजना ही नहीं। कि नहीं भाई साहब NRC आएगा तो गोरखाओं को तकलीफ होगी। ये दीदी आपको डरा रही है और डराकर उसके जुर्म आप भूल जाओ ऐसा करना चाहती है। मगर गोरखाओं पर जो जुर्म किया ना दीदी, गोरखा भूलेंगे नहीं। भूलेंगे क्या? भूलेंगे क्या? देखो मैं आपको स्पष्टता कर कर जाता हूं, NRC की अभी कोई बात ही नहीं है, मगर भविष्य में भी आएगी। कोई गोरखा का बाल बांका कोई नहीं कर पाएगा। कोई आपको डराने के लिए आए, मेरे नाम से कहना कि देश के गृह मंत्री ने कहा है गोरखाओं को डरने की जरूरत नहीं है। ये अफवाहें फैलाकर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना चाहते हैं। मैं इस मंच से दीदी को कहना चाहता हूं, दीदी ये गंदी राजनीति अब नहीं चलेगी। गोरखा युवा जागरूक हो चुका है, गोरखा युवा आपके खिलाफ लड़ेगा, गोरखा युवा अत्याचारों का हिसाब किताब करेगा। क्या डराना चाहती हो? इस तरह से डर जाएंगे क्या? मैं आपको कहता हूं, गोरखा इस देश की शान है, इसका बाल भी बांका नहीं हो सकता। कोई गोरखा कभी घुसपैठिया हो नहीं सकता। ये उसी की ही भूमि है, जितनी मेरी है उतनी आपकी है।
मित्रों, हम जीटीए जैसी व्यवस्था को भी बदलेंगे। और आप फिर से एक बार मैं कहना चाहता हूं कि BJP ही गोरखा समस्या का, पहाड़ की समस्या का स्थायी राजनीतिक समाधान ला सकती है, BJP ही ला सकती है। और मित्रों, एक बार दीदी ने हम लोगों में दरार डालने का प्रयास किया है। कुछ लोगों पर केस कर कर उनको शरण में ले गई। मुझे तो उनकी भी कोई तकलीफ नहीं, उनके प्रति कोई फरियाद नहीं है, कोई शिकवा नहीं, उनके पर भी केस किए थे। मगर एक बार दीदी को अपनी एकता का परिचय बता देना चाहिए। एक बार आप लोग इस चुनाव में तीनों की तीनों सीटें भाजपा और सहयोगी दल को जिताकर बता दो कि दीदी, गोरखा और भाजपा का गठबंधन जो है ना, ये अटूट गठबंधन है, भगवान ने बनाया हुआ गठबंधन, इसको आप तोड़ नहीं सकते। और ये चुनाव हमारे लिए, ये चुनाव जो है हम सबकी एक प्रकार से परीक्षा है। भाजपा और गोरखा की एकता को तोड़ने का घिनौना प्रयास तृणमूल congress और दीदी ने किया है। इसका मुंह तोड़ जवाब देना, उसको समझाना है कि ऐसे जुर्म कर कर आप हमें तोड़ नहीं सकती, हमारे बीच में भेद नहीं कर सकती। तीनों की तीनों सीटें कमल के और साथी दलों को जिताकर दीदी को एक स्पष्ट संदेश एक बार भेज दीजिए कि दीदी जुर्म से झुक जाए, जुर्म के सामने झुक जाए, वो गोरखा नहीं होता है, गोरखा लड़ने वाला होता है। मुझे बताओ माताओं, भाइयों, बहनों, युवाओं, गोरखा कभी जुर्म के सामने झुकता है क्या? झुकता है क्या? पूरे बंगाल के अंदर इस दीदी ने सिंडिकेट का राज चलाया, घुसपैठिए घुसाए हैं और घुसपैठियों के माध्यम से वो अपनी वोट बैंक खड़ी करे। मित्रों, भ्रष्टाचार, राजनीतिक हिंसा, राजनीतिक प्रतिशोध, ये दीदी ने बंगाल की राजनीति को सबसे नीचे स्तर पर ले जाने का काम किया है। मैं आप सभी को दो हाथ जोड़कर विनंती करने आया हूं, ये परीक्षा का समय है, हम सबकी परीक्षा है, मेरी भी है, आपकी भी है, मेरी भी परीक्षा है, आपकी भी परीक्षा है। हम सब ने एकजुट होकर हम पर जुर्म करने वालों को मुंह तोड़ जवाब देना है। बैलेट के बटन में कमल के सामने बटन दबाकर। बताइए भैया, मेरे गोरखा साथी बताएं, कमल के निशान पर बटन दबाएंगे क्या? अरे यार, ऐसी आवाज होती है क्या? जोर से बोलिए, दबाएंगे क्या? भाजपा और साथी दलों को जिताएंगे? तीनों तीन सीट पर विजय प्राप्त करेंगे? देखो माताओं बहनों भाइयों, बटन तो कमल के सामने जरूर दबाना, मगर इतने गुस्से के साथ दबाना कि बटन पहाड़ पर दबे, करंट कलकत्ते में दीदी को लगे। क्या मोदी जी के हाथ आप मजबूत करोगे? पहाड़ की समस्याओं का समाधान करोगे? हम पर किए गए अन्याय का हिसाब किताब करोगे? तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, उठाइए दोनों हाथ और प्रचंड आवाज से भारत माता का जयघोष करिए। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की जय। गोरखा जय गोरखा जय गोरखा। वंदे वंदे वंदे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Amit Shah जिंदाबाद, Amit Shah जिंदाबाद, Amit Shah जिंदाबाद। जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय गोरखा, जय गोरखा, जय।